टीवी रेयलिटी शो बिग बॉस सीजन 14 के घर में अली गोनी और जैस्मेन भसीन अपने क्यूट रिलेशन्शिप को लेकर काफी चर्चा बटोरते गए नजर आएं जहां एक और जैस्मेन घर से बाहर हो चुकी है तो वहीं एली अपने फान्स को जम कर एंटरेटेन करते हुए नजर आ रहे हैं इस बीच देखा जाए तो जैस्मेन भरपूर सपोर्ट कर रही है एली को और चाहती है कि एली शो के विनर वन कर ही बाहर निकले वेल जहां एक और जैस्मेन घर से बाहर आ चुकी है तो वहीं एली के साथ रिस्ते को लेकर खुल कर बाचीत करती हुए भी नजर आ रही है इस बीच जैस्मेन की परिवार के सदस्य और एली गोनी की परिवार के सदस्यों का बयान भी सामने आ रहा है जिहां परिवार के सदस्य अपनी अपनी प्रतिक्रियाएं देते हुए नजर आ रहे हैं जैस्मेन और एली के रिलेशन को लेकर हाल ही में एली गोनी के भाई अर्सलन गोनी ने अपने इंट्रेव्यू में एली और जैस्मीन के रिस्ते को लेकर एक शौकिंग स्टेटमेंट दिया है बताती हैं कि आखिरकार क्या कहते हुए नजराएं हैं अर्सलन असलन ने अपने इंट्रेव्यू में कहा है मेरी नौलिज में एली और जैस्मीन सिर्फ अच्छे दोस्त है जब मेरी दोनों से लास्ट मीटिंग हुई थी उसके बाद मुझसे बस यही महसूस हुआ कि दोनों बहुत ही अच्छे दोस्त है लेकिन अब दोनों के बीच रोमें करता हूँ और अभी तक उसने मुझसे इस बारे में कुछ नहीं कहा है इसलिए मैं कोई भी कॉमेंट नहीं कर सकता हूँ इतना ही नहीं असलन ने आगे ये भी बताया कि मैं जैस्मीन भसीन को पसंद करता हूँ वो बहुत ही अच्छी लड़की है लेकिन मुझे अभी तक समझ नहीं आया है कि वहां क्या चल रहा है मैं नहीं जानता हूँ कि अगर दोनों के बीच फ्रेंट्शिप से बढ़कर भी कुछ है तो बहुत सारे लोग इस बारे में बात कर रहे हैं लेकिन एली ने अपने मुझे इस बारे में कुछ नहीं कहा है मैं दोनों के रिलेशनशिप पर कोई कॉमेंट नहीं करना चाहता हूँ और इस तरह से अरसलन एलीगोनी और जैस्मीन के रिस्ते को लेकर बयान देते हुए नजरा है ऐसे में देखा जाए तो अरसलन ने कह दिया है कि वह दोनों के रिलेशन को लेकर कोई भी कॉमेंट नहीं करना चाहते हैं और साथ ही साथ अरसलन ने अपने दिल की बाद जाहिर की और कहा कि अली गॉनी बिग बॉस सीजन 14 की ट्रॉफी को जीतेंगे उन्हें बिश्वास है कि एली इस शो के विनर बनेंगे हमारे इस खास रिपोर्ट में इतना ही तब तक कि लिए आप देखते रहें नेक्स्ट नाइन न्यूस